प्रदेश महासचिव केवल सिंह पठानिया ने द्रमन मैदान में स्थानीय पंचायत मँझगरा NSUI शाहपुर युवा कांग्रेस के साथ दो घंटे केंद्रीय विश्वविद्यालय को शाहपुर में कुछ भाग स्थापित करने की मांग पर धरना दिया। पठानिया ने कहा कि शाहपुर के अंदर शिक्षा विभाग के नाम पर जमीन खाली है, उसमें केंद्रीय विश्वविद्यालय का कुछ भाग स्थायी रूप से स्थापित किया जाए, जिससे शाहपुर के साथ न्याय हो सके, क्योंकि जब से केंद्र की पूर्व कांग्रेस सरकार ने हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले को केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्वीकृति दी थी, तब से ही भाजपा सरकार हिमाचल प्रदेश में सत्ता पर थी। उस वक्त भी कांगड़ा में केंद्रीय विश्वविद्यालय को स्थापित करने की जगह मिल पा रही थी। तब शाहपुर विधानसभा क्षेत्र में मँझगरा के अठारह परिवारों ने विश्वविद्यालय के भवन को बनाने के लिए जमीन दान दी थी। भवन बनकर तैयार हो गया था, लेकिन शाहपुर के बच्चों को नया भवन फिर भी नसीब नहीं हुआ था, क्योंकि उस समय हिमाचल सरकार ने शाहपुर के कॉलेज के भवन में केंद्रीय विश्वविद्यालय को अस्थायी रूप से शुरू किया और लगभग 11 साल इसी भवन में केंद्रीय विश्वविद्यालय की कक्षाएं चली। लेकिन प्रदेश और केंद्र में भाजपा की सरकार होने पर केंद्रीय विश्वविद्यालय को राजनीति का अखाड़ा बनाकर केंद्रीय विश्वविद्यालय के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। जब शाहपुर में इतने साल शिक्षा के मंदिर में केंद्रीय विश्वविद्यालय चला तो अब क्यों नहीं इसमें स्थायी रूप से कुछ भाग चलाया जा रहा है। पठानिया ने कहा कि धर्मशाला और देहरा की जमीनें दोनों ही केंद्रीय विश्वविद्यालय के लिए अनफिट हैं, जो कि प्रदेश सरकार और केंद्र की सरकारों के पत्रों से दिख रहा है। केंद्रीय विश्वविद्यालय के लिए प्रदेश सरकार शाहपुर के अंदर खाली जमीन को देखकर केंद्रीय विश्वविद्यालय के आधे भाग को शाहपुर में स्थापित किया जाए। पठानिया ने कहा कि धर्मशाला और देहरा में केंद्रीय विश्वविद्यालय के स्थायी कैंपस के निर्माण के मुद्दे पर केवल सिंह पठानिया भाजपा पर आरोप लगाया कि प्रदेश के मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर।